असलाम लेकम चावतूपती आज हम लोग गरिलोशिया के नाम और गर पर इस्तमाल होने वाले वर्ब्स देखेंगे लेकिन आज की वीडियो शुरू करने से पहले मैं एक कमेंट का जवाब दूँगी जो के मुझे बार बार वसूल हो रहा है कि टैंसिस पर वीडियो बनाओं जैसा के पास्ट, प्रेसेंट, और फ्यूचर और स्पेशली कांटिनुवस पर तो वैल आते ही टैंसिस पर इतना फोकस करना आज थिंग को लाजी की बात नहीं, आप लोगों सिर्फ कुछ चीजों के नाम याद करने चाहिए, में भी इस पॉइंट पर आपके जहन में ये सवाल आए, कि अगर हम चीजों के नाम याद कार भी लेते हैं, तो उनके इस्त और प्रेजन कांटिनवस अंटैंसिस के लिए इस्तमाल करते हैं, इसकी एक मिसाल मैं आपको जल्दी से दिखा देती हूँ, अब अगर आप लोग यहाँ पर देखें, ये पहला जो पार्ट है, तुम क्या कार रहे हो, तो कार रहे हो, डैट मीर्स के ये कांटिनवस अंटै हैं, तो हम लोग ये कहेंगे, कोजा स्टाइफा चेंदो, फचेंदो वर्ब फारे हैं, कोजा स्टाइफा चेंदो तुम क्या कार रहे हो, लेकिन ये जुमला बहुत काम सुनने को मिलता है, आप लोग ने अक्सर सुना होगा, कोजा फाई, जो कि एक सिंपल प्रेजन टैंस है, लेकिन हम इसका इस्तमाल as a present continuous भी करते हैं, ओके, तो यहां से हम लोग ये पता चला, कि अगर कोई present continuous का sentence बोलना हो, तो उसके लिए हम लोग simple present भी इस्तमाल कर सकते हैं, हर दफ़ा नहीं, लेकिन most भी हम लोग करते हैं, उसके बाद हम लोग नीचे आते हैं, यहां पार यहां पार हम लोग देखेंगे, कि यह future का sentence है, मैं कल काम पर नहीं आऊंगा, अगर grammatically बॉलना हो, तो कहूंगी, दोमानी नौन वेरो अल्लावोरो, वर्ब है, यह वाला वेरो, वोचे दल वेर्ब हो, वेनीरे, हम लोग ने वनीरे का वर्ब पिछे देख लिया है, वेनीर यह वेरो, दोमारी नौन वेरो अल्लावोरो, मैं कल काम पर नहीं आऊंगा, लेकिन हम इसको ऐसे भी कह सकते हैं, दोमारी नौन वेंगो अल्लावोरो, वेंगो जो के present में है, हमेशा वर्ब वही हैं वेनीरे, लेकिन यहां पर हम लोग present का इस्तमाल कर रहे हैं, तो इसमीन कर सकते हैं, ओके तो यहां तक हम लोग ने देख लिया, कि present continuous या फिर future का कोई sentence बोलना हो, तो इसके लिए हम लोग simple present भी इस्तमाल कर सकते हैं, लेकिन इसका इस्तमाल अब तब तक करें, जब तक आप लोग को future के sentences और present continuous sentences नहीं बनाने आते हैं, जब आप लोग वो सेख ल करते हैं, तो यहां हम कुछ कामन चीज़ों के जो नाम हैं, वहां से शुरू करते हैं, पहला देख लेते हैं, मेज, मेज को इटालियन में कहते हैं, तावोला, तावोला, मेज को कहते हैं, उसके बाद कुरसी को कहते हैं, सेदिया, सेदिया, और जो सिंगल सोफा होता है उसे पोल्त्रोना और डबल सोफा या पर जो भी नार्मर सोफा होता है उसे दिवानो पर रिपीट करें तावोला, सेदिया, पॉल्त्रोना, दिवानो, उसके बाद पलंग या बैट, लेटो, लेटो, उसके बाद बैट के साथ वाली जो टेबल होती है, उसे कहते हैं, कोमोदीनो, कोमोदीनो, उसके बाद द्रास के कहते हैं, कसेटो, डबल आस है, डबल टी है, कसेटो, उसके बाद कोट स्टेंड, इसे कहते हैं, अतका पानी, अतका पानी, अगर आप लोग इसके स्पैलिंग देखें, तो डबल टी, डबल सी, डबल अन है, ठीक है, तो स्पैलिंग अच्छी तरह से याद कीजिए, अतका पानी, उसके बाद हैंगर, गुरूच्चा, गुरूच्चा, अरपीट करते हैं, पलंग, लेटो, बैर साइट टेबल, कोमोदीनो, कसेटो, अतका पानी, गुरूच्चा, उसके बाद देखेंगर, कलीन, कलीन को कहते हैं, तपेटो, तपेटो, पर्दा, तेंदीना, तेंदीना, उसके बाद शेटर, तापरेल्ला, तापरेल्ला, अगर शेटर को उपर करना या नीचे करना हो, तो उसे कैसे कहेंगे, उसके लिए एक वर्ब इस्तमाल होता है, तिरारे, ओके, तिरारे, अगर नीचे करना हो शेटर, उसे कहेंगे, तिरारे जू, शेटर नीचे करना, यह यू के उपर उपर चैन्तों भी आती है, जबर, तिरारे जू, और अगर उपर करना हो, तो जू की जगह हम सू इस्तमाल करेंगे सू का मतलब होता है उपर जू का मतलब नीचे और जो वर्ब है वो है तिरारे ओके तिरारे जू नीचे करना तिरारे सू उपर करना उसके बाद पंखा पंखा को कहते हैं वेंटिला तोरे वेंटिला तोरे उसके बाद जो हैंड फैन होता है उसे कहते हैं वेंटालियो वेंटालियो रपीट करते हैं इसको तपेटो तेंदीना तपरिला वेंटिला तोरे वेंटालियो उसके बाद स्टूल स्टूल को कहते हैं जगाबेलो जगाबेलो एस है लेकिन ये सीन के वाज नहीं जे के वाज देगा जगाबेलो उसके बाद डोर मैट इससे कहते हैं जेरबीनो जेरबीनो उसके बाद डस पेट इससे कहते हैं पलेटा जारू इससे कहते हैं स्कोपा जारू देना इसके लिए जो वर्ब इस्तमाल होता है वो है स्कोपारे ओके स्कोपारे जारू देना और जारू को कहते हैं स्कोपा उसके बाद पोंचा इससे कहते हैं मोचो मोचो असल मोचो सिर्फ इस पार को कहते हैं ठीक है और उपर दिए स्टिक है इससे कहते हैं बस तोने और यह जो बाल्टी है इससे कहते हैं सेक्यो और पोंचा लगाना इसके जो वर्ब इस्तमाल होता है वो है पसारे पोंचा लगाना पसारे इल मोचो ओके आई रपीट करते हैं इससे स्टूल जगाबेलो उसके बाद जेर्बीनो पलेट्टा स्कोपा मोचो उसके बाद देखें दर्वाजा दर्वाजा पोर्टा पोर्टा दर्वाजे को कहते हैं उसके बाद खीर की फिनेस्त्रा फिनेस्त्रा कमरा कमरे को कामेरा स्तांसा और साला भी कहते हैं कामेरा स्तांसा साला यहां पर जेता है जे की वाज नहीं बलके ये से की वाज देगा स्तांसा ना किस सीन की ओके उसके बाद सोने का कमरा कामेरा दा लेत्टो रहने का कमरा सोजोर्नो खाना खाने का कमरा साला दा प्रांसो यहां भी जेत से की वाज देगा साला दा प्रांसो बवर्ची हाना कुचीना घुसल हाना बानियो बानियो बरामदा कोरिदोयो यहां आप लोग तस्वीर में भी देख सकते हैं कौरिदोयो उसके बाद बालकनी बलकोने बलकोने रपीट करते हैं तरिबते हैं आप्टी करते हैं gull Career उहां यहां यहां फालती हैं जीवर्पिबते मत करते हैं बल्य बलकोने जुवर्दा करते हैं तक्या कुशिनो बच्शित लेंसूओो लेंसूओो गद्दा मतरासो तक्या कवर फेदेरा अर्पीट करें उर्पे लेंसूओो अर्प्यत करेंसूओो तक्या करें लेंसूओो जर्प्दित लेंसूओो दर्वाज़े की कुंडी मानीलिया दल्ला पॉर्टा पॉर्टा हम लोग ने पीछे देखा इसका मतलब दर्वाज़ा है तो मानीलिया कुंडी मानीलिया दल्ला पॉर्टा और अगर दर्वाज़े की कुंडी इस तरह से है नाप की तरह तू पुम्टाँ ना प험ा पूर्ता पूम्टाँ पूर्ता चाभी चाभी ताला उसके बाद नाल रूबिनेटो उसके बाद बाथ्टब वास्का रपीर करते हैं इसे चस्तीनो मनिल्य दल्ला पॉर्टा पोमो दल्ला पॉर्टा क्यावे सेर्रातूरा रूबिनेटो वास्का उसके बाद इस्तीनो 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 जस्तीनो जसके बाद कलोथ्ष्ण रिपीट करें इसे चात, चात को कहाते हैं टेटो उसके बार एक चात जो के गार के उपर होता है बाहिर वाला हिसा और एक रूम के अंदर वाला हिसा यहनके रूम का चात जो होता है उसे कहते हैं सोफित्टो सोफित्टो उसके बाद फर्ष फर्ष को कहते हैं पावी मेंटो पावी मेंटो सीर्या, स्काले स्काले रपीट करते हैं तेट्टो, सोफित्टो, पाविमेंटो, स्काले वाशिंग मशीन, लावा त्रीचे ड्राइ मशीन, अशुगा त्रीचे अल्मारी, अर्मादियो आइना, स्पेक्यो अलारं क्लाक, जवेलिया जवेलिया गुल्दान, वाजो यहां पर एस, जे की वाश देगा वाजो रपीट करें लावा त्रीचे अशुगा त्रीचे अर्मादियो स्पेक्यो जवेलिया वाजो अब आते हैं, बवर्ची हाने की तरफ हम लोग ने पीछे देखा बवर्ची हाने को कहते हैं, कुचीना और ये साथ आर्टिकल है ला कुचीना फ्रीज फ्रीज को कहते हैं, फ्रीगोरी फेरो फ्रीगोरी फेरो गलास बिकियरे चमच कुकियायो कांटा फॉर्केत्ता फॉर्केत्ता प्लेट प्यात्तो प्यात्तो काप तास्सा तास्सा मर्त्मार बरात्तोलो बरात्तोलो रपीट करें फ्रीगोरिफेरो बिकियरे कुकियायो फॉर्केत्ता प्यात्तो तास्सा बरात्तोलो यहां पर एक और चीज़ देखें फ्रीज को कहते हैं फ्रीगोरिफेरो यानि जो चीज़ ठंडी करती हो उसके बाद हीटर हीटर को कहते हैं कालोरिफेरो कालोरिफेरो हीटर को कहते हैं ठीक है यानि फ्रीज को कहते हैं फ्रीगोरिफेरो और हीटर को कहते हैं कलोरी फेरो साले साले कहते हैं नमक को साले मिर्च पेपे पेपे हल्दी कुर्कूमा कुर्कूमा चिन्नी जुक्केरो जुक्केरो आटा फरीना फरीना लहसन आल्यो आल्यो अद्रक जन्जेरो जन्जेरो डाल लैंतिक्या लैंतिक्या चने चेचे एक चना होगा चेचे और ज्यादा चने तो चेची और ये रिपीट करते हैं साले पेपे कुर्कूमा जुक्केरो फरीना आल्यो जन्जेरो लैंतिक्या चेचे उसके बाद नमक डानी सलियरा साले से सलियरा उसके बाद शुगर बौल जिसमें चीन्जी रखते हैं जुक्केरियरा जुक्केरो से जुक्केरियरा उसके बाद चाय डानी चाय को कहते हैं तै ओके और चाय डानी तैयरा तैयरा उसके बाद केतनी को कहते हैं बोलितोरे बोलितोरे छुरी कोलतेलो कोलतेलो बोतल खोलने वाला आपरी बोतीलिया बोतीलिया कहते हैं बोतल को आपरी जो है यह वर्व हैं आपरी रे जिसका मतलब होता है खोलना तो आपरी बोतीलिया बोतल खोलने वाला उसके बाद डोई या कर्ची मेस्तो लो मेस्तो लो आगे रपीट करते हैं नमक दानी सलियरा जुक्केरियरा तेयरा बोलितोरे कोल तेलो आपरी बोतील्या मेस्तो लो कटिंग बोर्ड कटिंग बोर्ड को कहते हैं तल येरे बेलन मतरेलो मतरेलो छली कोलीनो कोलीनो कट्धु ख़िश करने वाला ग्रातूजा ग्रातूजा रपीट करें तल येरे मतरेलो कोलीनो ग्रातूजा उसके बाद देखें रास रास को कहते हैं फिट्टे बिसकोताते फिट्टे बिसकोताते शेहद मियले मियले एक लफ़ज है इटालियन में मायाले मायाले कहते हैं सूर का गोश्ट ठीक है तो ये लफ़ज मिक्स ना करें मायाले और मियले उसके बाद एक लफ़ज है ब्रेड पाने और ब्रेड स्लाइस फेट्टे दी पाने फेट्टे दी पाने बिसकिट्स बिसकोती बिसकोती उसके बाद मक्खन बुर्रो बुर्रो अर्पीट करते हैं फेट्टे बिसकोत्ताते मियले मायाले में यहां लिख देती हूँ सूर का गोश्ट उसके बाद ब्रेड पाने फेट्टे दी पाने बिसकोत्ती बुर्रो मश्रूप बेवांदा दूद लात्ते पानी आक्वा फल्लूं का रास सुको दी फ्रूट्टा सुको कहते हैं जूश को दी फ्रूट्टा फल्लूं का अब दी फ्रूट्टा की जगह हम दी मांगो यहनि की मैंगो जूश यहां फिर दी रांचा माल्टे का जूश सुको दी फ्रूट्टा फल्लूं का जूश यहां पर एक ओल्लूट करते हैं तै हम लोग ने पीछे देखा तो है तै का मतलब होता है चाई उसके बाद कफ्वे कफ्वे कहते हैं काफी को ओके रिपीट करते हैं इस सारे को बेवांदा लाटे आक्वा सुको दी फ्रूट्टा तै कफ्वे उसके बाद कराही को कहते हैं पादेल्ला पादेल्ला ब्लेंडर फ्रूलतोरे फ्रूलतोरे ब्लेंडर्ची पैंटोरा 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 ड़क्णा ड़क्णा कोपेर्कियो कोपेर्कियो उसके बाद दोरी डंडा पैस्तेल्लो या फिर मोर्तायो शेफ्स हैट कपेल्लो कपेल्लो जो बबर्ची की टोपी होते हैं उसे कहते हैं कपेल्लो वैसे भी टोपी को कपेल्लो कहते हैं अर्पीट करते हैं पादेल्ला फ्रुलातोरे पैंटोरा कोपेर्कियो पेस्तेल्लो मोर्तायो जैंब्यूले कपेल्लो बेसन लवंदीनो अगर कीचन के हैं तो देल्ला कुचीना अगर वाश्रू में हैं तो देल्ल बानियो यानि के लवंदीनो देल्ला कुचीना लवंदीनो देल्ल बानियो उसके बाद टोस्टर तोस्ता पाने तोस्ता पाने लवंदीनो तोस्ता पाने चुल्हा फोरनेलो फोरनेलो ओवन फोरनो फोरनो मैक्रोवेब ओवन फोरनो आ मिक्रोंदे अरपीट करते हैं फोरनेलो फोरनो फोरनो आ मिक्रोंदे अब यहां पर कुछ वर्ब्स देख लेते हैं पहला वर्ब है सोना दोर मीरे जागना जविल यार्सी जविल यार्सी अब यहां पर इसकी शेकल कुछ मुद्लिफ सी है क्योंकि हम लोग ने जो वर्ब्स सीखा है वो यह है कि वो आरे, एरे और इडे पर हतम होता है लेकिन यहां पर आर्सी है यानि कि सी पर हतम हो रहा है ऐसे वर्ब्स को हम कहते हैं वेर्ब्स रिफले सीवी जो कि हम लोग ने अभी तक नहीं किये वो हम थोड़ा आगे जाकर सिखेंगे जगाना जविल यार्सी उठना अलसार्सी इसके बाद लेटना जदराइ यार्सी यह भी वेर्ब्स रिफले सीवी इसके बाद दोना लवार्सी लवारसी नहाना फारेला दोच्चा फारेला दोच्चा हुश्क करना अशुगारे अशुगारे दोना लवारे अब यहां बर लवारसी और लवारे दोने में क्या फर्क है पहला जो है लवारसी यह वेर्बर फलेसीवो है और लास्ट वन यह जो है यह वैसे एक नार्मर रेगुलर वर्ब है इनके मीनिंग में यह फर्क है लवारसी अपने आपको दोना ठीक है मसलां मी लावो ले मानी मैं अपने हाथ दोती हूँ और यहां पर यह जो दूसरा है लवारे यह किसी चीज़ को दोना किसी और चीज़ को दोना ठीक है मसलां लवारे यह वेस्तिती कप्रे दोना या फिर लवारे यह प्याती बरतन दोना पहला जो है लवार से यह अपने आपको दोना और दूसरा लवारे ही किसी और चीज़ को दोना उसके बाद खाना मनजारे पीना बेरे नाष्टा करना फारे कोलासियोने कोलासियोने नाष्टा करना फारे कोलासियोने दूपहर के खाने को कहते है प्रांसो और जो दकषर खाणा जो वर्व होगा उसके लिए वह प्रांसारे यानकि यह जो प्रांस ओ है यह नाउन है दुपहर का खाना खाना यानकि जो काम होगा खाने का उससे कहते हैं प्रांसारे और इसी तरह से जो रात का खाना होता है उसे कहते हैं चेना और जो वर्ब होगा वो है चेनारे ओके चेना नाउन है रात का खाना और रात का खाना खाना जो फेल होगा वो है चेनारे उसके बाद मेक अप करना तुरुक कारसी यह एक और वेरबरी फलसीव है तुरुक कारसी उसके बाद दाड़ी बनाना फारसिला बार्बा फारसिला बार्बा कंगी करना पेती नारसी कप्रे पेहनना वेस्तीर सी पेहनना इंदो सारे अब यह जो पेहनना है पहले वाला है वेस्तीर सी यह सिर्फ कप्रों के लिए इस्तमाल होता है कप्रे पेहनना उसके बाद यह जो है इंदो सारे यह कोई भी चीज पेहनना कपड़े पहने ना जूते पहने ना इन दो सारे उसके बाद स्वाई करना पुलीरे इस्त्री करना स्तीरारे इनको रपीट करते हैं ढूर मीरे ज clockwise हिस्वील्यार इ hilarious इंहीं velियार इल सारे सट्राइल्यार सील्यार वारसी फार वरर इन्लफ एू रशार स्यु वारेаль depends वा Patt जावरार쪽에 वारे जड़जpora गैन में पना जारे बेरे यारे को लाश्यार सी तरुचार में पंदार स उन्या में करना सी पातिनार सि वैस्तीर सि इन्दवसारे पुलीरे इस्तीरारे अब एक चीज इनकी कोन्यों का स्योने आप लोग भोज करेंगे कि हम लोग ने पिछली वीडियो में सीखा है कोने यों गस्यों ने क्यासे करते हैं जो चीज़ आप लोग को प्राबलम देगी वो शायद यह होगी वेर्बरिफलेसीवो के यह भी वेर्बरिफलेसीवो यह भी यह वाला भी उसके बाद तुरुकार सी फार्सी यह भी पेतिनार्सी वेस्तीर्सी यह भी हम लोग ने नहीं किये इनके जब हम लोग वेर्बरिफलेसीवो करेंगे तब इनका देख लेंगे कोन्यों गस्यों ने कैसे करते हैं बाकी नार्मल है आप लोग इनकी कोन्यों गस्यों बेरे का जब हम लोग ने वेर भी इर्रेगुलार किये थे तब हम लोग ने देख लिया था बेरे कैसे बनाते हैं कोने गस्यों ने सिर्फ पुलीरे नहीं देखा मेरे हाल में पुलीरे का यह पुलीस को तू पुलीशी लूई ले पुलीश्य नौई पुलीयामो वोई पुली उसके बाद कीचन वाले वर्प्स देख लेते हैं पकाना कुचिनारे उबालना बॉलीरे तल्ला फ्रीजरे गुंदना इंपस्तारे ये गुंदना होता है इंपस्तारे और गुंदा हुआ आटा उसे कहते हैं इंपस्तो ठीक है जो आटा गुंदा हुआ होगा जिसे इंग्लिश में डो कहते हैं उसे कहेंगे इंपस्तो उसके बाद गरम करना सकल डारे उसके बाद बूर ना यानके बूरी रंग तक पकाना उसे कहते हैं सो फ्रीज रे फ्रीज रे यानके पूरी तरह से तलना और ब्राउन करना जैसे प्यास ब्राउन करते हैं नार्मर से उसे कहते हैं सो फ्रीज रे उसके बाद उन्डेलना विर्सारे विर्सारे उसके बाद खंगालना शाक्वारे काटना तल्यारे चीलना जबुचारे जबुचारे जनके चिलका उतारना इसको इसके लिए एक और वर्ड भी है पेलारे ठीक है और जो चीज़ आप लोग चीलने के लिए इस्तमाल करते हैं उससे कहते हैं पेला पताते एक तुचूरी होती है और एक दुसरा पटाटो पीलर भी होता है उससे कहते हैं पेला पताते उसके बाद मिक्स करना मैस को ला रहे मैस को ला रहे उसके बाद टुक्रू में काटना जैसे आप लोग यहां पर देख सतने इस तस्वीर में उससे कहेंगे अफ़े तारे उसके बाद कदुक्ष करना ग्राटु जारे ग्राटु जारे भूनना अरोस्ती रहे रोस्ट करना, अरोस्टीरे, फैंटना, मौन्तारे, अंडे को फैंटना या फिर करीम फैंटना, मौन्तारे, अर्पीर करते हैं, पकाना, कुचिनारे, बोलीरे, फ्रीजरे, इंपस्तारे, स्कल्दारे, सो फ्रीजरे, वेर्सारे, शक्वारे, तल्यारे, जबुचारे, मैसकोलारे, अफ़ेतारे, ग्रातुच्जारे, अरोस्टीरे, मौन्तारे, इनकी भी कौनियों का स्योरे, अप लोग भूत करेंगे, अगर कोई प्राही, थैंक्स फर वाचिन, अल्हाफीस.